तो गाइस अगर मैं आपको बोलूँ कि जिस क्लाइंट को आप ढूंढ रहे हो वो भी आपको बहुत दिन से ढूंढ रहा है, तो आप क्या बोलोगे कि नहीं ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता, मुझे क्लाइंट क्यों ढूंढने का। लेकिन ऐसा होता है, क्लाइंट्स आपके बारे में पता करना चाहते हैं लेकिन वो आप तक पहुँच ही नहीं पाते क्योंकि आपने अपने बारे में इन्फॉर्मेशन छोड़ा ही नहीं है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि मैं कैसे क्लाइंट को पिच करता हूँ या मैं कैसे क्लाइंट को अप्रोच करता हूँ, प्लस आपको कैसे क्लाइंट को अप्रोच करना चाहिए और कैसे पता करना चाहिए कि यही मेरा क्लाइंट है और इसी को मुझे पिच करना है और अगर मैं इसको पिच करूंगा तो ये क्लाइंट मेरे पास आ जाएगा। तो इस वीडियो में हम वही सारी बात करने वाले हैं। गाइस इससे पहले कि हम वीडियो की तरफ जाए, एक छोटा सा अनाउंसमेंट है जो आप लोगों के साथ शेयर करना है। आप सबको पता है कि मेरे पेड कोर्सेज भी आते हैं और जो कि काफ़ी अच्छा रिव्यू भी आप लोग उस पर देते हो और आप लोगों का काफ़ी काम भी आता है। तो सबसे पहला जो मेरा कोर्स था वो था Unlock Typography, जिसने आपकी फॉन्ट्स की सारी प्रॉब्लम ख़त्म कर दी। उसके बाद मैंने लॉन्च किया Unlock Design, जिसने आपके ग्राफिक डिज़ाइन से रिलेटेड सारी प्रॉब्लम खत्म कर दिया। अब मैंने लॉन्च किया है एडिट एंड कट्स। आप सबको पता है कि वीडियो एडिटिंग आज के दिन में कितना इंपॉर्टेंट है ना, तो इसीलिए मैंने ये कोर्स लॉन्च किया है एडिट एंड कट्स। ये आपकी वीडियो एडिटिंग से रिलेटेड सारी प्रॉब्लम खत्म कर देगी, बट इसके लिए आपको सॉफ्टवेयर का नॉलेज होना चाहिए क्योंकि ये कोर्स सॉफ्टवेयर पे नहीं है। हाँ, सॉफ्टवेयर का बेसिक बताया है लेकिन सॉफ्टवेयर पे नहीं है। ये कोर्स है हार्ड कोर वीडियो एडिटिंग पे कि आपको वीडियो एडिट कैसे करना चाहिए, किस किस कट्स के क्या मीनिंग होते हैं, शॉर्ट फिल्म कैसे एडिट करना है, म्यूजिक वीडियो कैसे एडिट करना है और आपको मूवीज़ कैसे एडिट करना है, उसके बारे में ये कोर्स है। इसको भी आप मेरी website learn dot rajeev mehta dot in पर जाके परचेज कर सकते हो। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि मैं क्लाइंट को कैसे अप्रोच करता हूँ और कौन-कौन से मिस्टेक है जो हम लोग करते हैं। देखो, सबसे कॉमन मिस्टेक जो मैं और आप हर कोई करते हैं और करते ही करते हैं और जो बहुत गलत भी है लेकिन हम सब करते हैं, जो ये है कि मान लो आप किसी कंपनी में जॉब कर रहे हो और किसी क्लाइंट के साथ आप काम कर रहे हो, वो क्लाइंट आपसे खुश है। अब आपने डिसाइड किया कि नहीं नहीं मुझे अब अपना काम स्टार्ट करना है, मुझे फ्रीलांसिंग करना है। तो सबसे पहला काम आप क्या करते हो कि उस क्लाइंट को आप पिच करते हो कि अब मैंने वो कंपनी छोड़ दिया है और आप चाहो तो मेरे से काम करा सकते हो। अगर आप ये नहीं भी बोलोगे कि आप मेरे से काम कराओ, तब भी आप कुछ ना कुछ चाहते हो कि ये क्लाइंट मेरे पास आ जाए, तो उसको मैसेज करते हो, ईमेल करते हो या उसको बताते हो कि अब मैंने कंपनी छोड़ दिया है और आप मेरे से काम डायरेक्टली करा सकते हो। कुछ परसेंटेज में वो क्लाइंट आपके पास आते हैं, बट वो क्लाइंट जब आते हैं तो आपसे कम रेट में आते हैं क्योंकि वो तो एजेंसी को पे कर रहे थे ना, आपको थोड़ा ना उतना पैसे देंगे। तो ये हम गलती करते हैं। प्लस ये गलती करने के बाद आप बहुत सारी जगह पे आप अपनी रिस्पेक्ट खो देते हो। सबसे पहले कि आप एजेंसी के टच में आप बिल्कुल भी नहीं रहोगे, एजेंसी आपकी कभी भी हेल्प नहीं करेगा। सेकेंड, उस क्लाइंट के भी माइंड में आप जाओगे कि ये बंदा धोखा देता है लोगों को, मतलब आप किसी के साथ टिक के नहीं रहता और जहाँ से छोड़ता है वहाँ से ये धोखा दे के निकलता है, बाद में उसको पिच करता है। अगर मेरे साथ अभी ठीक है, कल को मेरे से अच्छा मिलेगा तो वहाँ खिसक जाएगा। अपने बारे में आप खुद ही नेगेटिव चीज़ें आप यहाँ फैलाते हो। तो यहाँ पे आपको क्या करना चाहिए और कैसे आपको क्लाइंट को पिच करना चाहिए वो हम यहाँ पे बात करेंगे। अब जो अब देखो, मैं जो आपको बताता हूँ ना, ये कोई मतलब ज्ञान नहीं देता। आप इंटरनेट पे देखो, ढूंढोगे how to get client, आपको छत्तीस चीज़ें मिलेगी, ये करो वो करो, ईमेल मार्केटिंग, ये मार्केटिंग, फलाना ढिमका, बहुत सारी चीज़ें आपको यहाँ मिलेगा। लेकिन ग्राउंड लेवल पे कोई भी चीज़ अब वर्क नहीं करती, क्योंकि ज़माना चेंज हो रहा है और चीज़ें यहाँ बदल रही है। आप पहले वाले ट्रिक्स आप वर्क नहीं करते, अब वर्क करता है आपके आइडियाज़ के, आपके पास क्या आइडियाज़ है और क्लाइंट के पास आप जब पहुँचते हो तो वो जो पाँच मिनट दस मिनट या आधा घंटा आपको मिलता है, उसमें आप क्या बातें करते हो, अपने बारे में क्या पहचान छोड़ के वहाँ जाते हो, उसके दम पर आपको यहाँ पर clients मिलते हैं। तो सबसे ईजी आइडिया, सबसे ईजी आइडिया जो मुझे लगा जो कि यहाँ पे वर्क करता ही करता है वो है आप कॉम्पिटिटर को टारगेट करो। वो कैसे टारगेट करना वो मैं आपको बताता हूँ। अब मैं यहाँ पे आपको बहुत सारे ब्रांड्स के पेजेस भी दिखा सकता हूँ, लेकिन मैं नहीं दिखा सकता क्योंकि किसी ब्रांड के बारे में हम ओपनली ऐसे बात नहीं कर सकते। इसीलिए जस्ट आइडिया है, आप रिसर्च खुद अपने हिसाब से इसको आप करो और ये आइडिया काम करता है, ये मेरी गारंटी है। अब मान लो मैं किसी ब्रांड के साथ में काम करता हूँ जो एक साइकिल का ब्रांड है, ठीक, एक साइकिल बेचने का ब्रांड है। अब मैंने वहाँ से जॉब छोड़ा और जॉब छोड़ने के बाद मुझे लगा यार ये सारा काम तो मैं ही करता था, तो मैं क्यों ना इसको डायरेक्ट मैसेज करूँ और ये क्लाइंट मैं ही ले आऊँ, और जिस क्लाइंट को कंपनी को वो लोग तीन चार लाख रुपए पे करते थे, मैं पचास साठ हज़ार में भी काम कर लूँगा। ये मेरे दिमाग में पहला थॉट आएगा। लेकिन यहाँ पे मैं गलत था, मैंने भी ऐसा किया यार, मैं क्यों झूठ बोलूँ, मैंने भी ऐसा किया, मैंने भी गलत तरीके से पिच किया, लेकिन ये काम नहीं करता। अब यहाँ पे काम क्या करता है कि आपने उस क्लाइंट पे बहुत अच्छा वर्क किया, ये आपको पता है। अब आपको उसको आप क्यों पिच करोगे, वो तो आप ऑलरेडी कर रहे थे ना, आपको उसके कॉम्पिटिटर को पिच करना है। यहाँ पे हर ब्रांड अपने कॉम्पिटिटर के बारे में रिसर्च करता है कि ये कौन है जो इसका काम कर रहा है, हमारा कॉम्पिटिटर क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है, हर चीज़ पे वो लोग नज़र रखते हैं। जैसे कि हम लोग नज़र रखते हैं कि भाई आप किसी को फॉलो करते हो या कोई आपका कॉम्पिटिटर है तो वो क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा, आप हर चीज़ पर नज़र रखते हो। सेम ब्रांड नज़र रखती है। अब मान लो यहाँ पे दस ब्रांड है मार्केट में, एक ही टाइप सब साइकिल बनाते हैं, और किसी एक ब्रांड का आप काम कर रहे हो और उसका काम आप डिफरेंट कर रहे हो, अच्छा कर रहे हो, ठीक। अब जो यहाँ नौ ब्रांड है ना, वो यहाँ पे ढूंढेंगे कि भाई इसका कौन काम अच्छा कर रहा है। उस ब्रांड के पास में दो ऑप्शन है, या तो अपने एजेंसी को बोलेंगे भाई आप भी हमें ऐसा काम करके दो, है ना, या फिर वो आपको ढूंढना स्टार्ट करेंगे भाई कौन ऐसा वर्क कर रहा है। तो अब आप अब आप कंपनी में जॉब कर रहे हो तो आपके बारे में तो पता चलेगा नहीं किसी को कि भाई ये ये पर्टिकुलर बंदा यहाँ पे काम कर रहा है, और वो इस एजेंसी को भी नहीं हायर कर सकते क्योंकि एक ही टाइप के, अगर एक ही एजेंसी के पास दोनों कॉम्पिटिटर क्लाइंट आ जाए तो दोनों पे वो कैसे काम करेंगे, है ना, दोनों पे काम अच्छा नहीं कर पाएंगे। इसीलिए वो ब्रांड दूसरी एजेंसी ढूंढते हैं। सेम एजेंसी को एक ही टाइप के दो ब्रांड का काम जनरली यहाँ पे नहीं मिलता है। सोचो कांग्रेस और बीजेपी का काम एक ही बंदा कर रहा हो तो कैसा लगेगा, सही नहीं लगेगा ना। इसीलिए यहाँ पे अलग अलग एजेंसी यहाँ पे ढूंढते हैं। सेम चीज़ यहाँ पे होता है। तो अब यहाँ पे जैसा कि आपको पता चल गया होगा कि वो ब्रांड आपके बारे में ढूंढ रहे हैं कि ये कौन बंदा है जो यहाँ पे ये काम कर रहा है। एजेंसी का पता चल गया तो वो नहीं देंगे क्योंकि भाई एक ही टाइप के दो लोगों को वहाँ पे काम देंगे, वो दूसरी एजेंसी ढूंढेंगे। यहाँ पे आप ऐसे ब्रांड को अच्छे तरीके से पिच कर सकते हो। मैंने भी यही किया और अगर मैं दस ब्रांड को पिच करता था तो इसमें से नौ ब्रांड मेरे पास आ जाते थे, इंटरेस्टेड हो जाते थे।
और बहुत अच्छे दिन तक काम चलता है, क्योंकि हमने काम दिखाए, काम मांगा ना, ये नहीं कि हवा में, मतलब काम देख देखो भाई हम इस ब्रांड के लिए काम करते थे और ये ब्रांड अच्छा परफॉर्म कर रही थी, ये सारे डिज़ाइन देखो, ये सारे आइडियाज़ देखो, हम आपके लिए सेम काम करेंगे, इनफैक्ट हम आपको उससे अच्छा काम करके आपको यहाँ पे देंगे। तो इस तरीके से आप उस ब्रांड तक पहुँच सकते हो। और आज के डेट में किसी भी ब्रांड के साथ आप मीटिंग फिक्स कर सकते हो, इतनी बड़ी बात नहीं है। अगर आपके पास पोर्टफोलियो अच्छा है, पोर्टफोलियो बिल्ड कर रखा है, अच्छे ब्रांड के साथ काम कर ली, अच्छे ब्रांड के साथ आप काम कर चुके हो, तो इतनी तो नॉलेज होगा कि आप किसी ब्रांड के साथ मिल के बैठ के आधा घंटा बात कर सको, किसी मार्केटिंग मैनेजर से या ब्रांड के सीईओ से आप आधा घंटा बात कर सको, इतना तो नॉलेज आपके पास होगा, तभी आप इस फील्ड में उतरे हो, तभी आप फ्रीलांसिंग या अपना बिजनेस करने के लिए उतरे हो। तो इतना नॉलेज मैं मान के चलता हूँ कि इतना नॉलेज आपके पास होगा। और जो मैंने गलती बताई वो मुझे पता है आप सब कर रहे होगे, मत करो, कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। अपने बारे में आप नेगेटिव चीज़ ही फैलाओगे कि ये बंदा अलग अलग टाइप के क्लाइंट को पिच करता है और इधर उधर हाथ मारता है ना। ये ट्रिक काम करता है, ये नेगेटिव ट्रिक भी काम करती है ना, लेकिन उसमें किसी का फ़ायदा नहीं होता, ना तो एजेंसी का फ़ायदा होता है, ना आपका फ़ायदा होता है, ना ब्रांड का फ़ायदा होता है। इतने कम पैसे में आप ले आते हो कि आपको काम करने में मज़ा नहीं आता। ब्रांड आ तो जाता है आपके पास, लेकिन आपके काम से खुश नहीं होते हैं। और जिसके और जो एजेंसी के पास वो ब्रांड था उसके पास भी आप कुछ नहीं आना, तो हर तरीके से घाटा ही घाटा। इसीलिए जो आप काम कर चुके हो उसके जो कॉम्पिटिटर है जिन पे अच्छा काम नहीं हो रहा है उनको आप पिच करो। मैं यहाँ पे आपको सौ से भी ज़्यादा इंडियन कंपनी के बारे में बता सकता हूँ जिनका काम अच्छा नहीं हो रहा, लेकिन उसके कॉम्पिटिटर का काम अच्छा हो रहा है, लेकिन मैं यहाँ पे नहीं दिखा सकता। आप लोग खुद सर्च करो, हर टाइप के सेक्टर में आपको ऐसे क्लाइंट मिल जाएंगे जिन पे काम नहीं हो रहा है और आप उससे बेटर काम कर सकते हो। और ये सारी चीज़ तभी वर्क करेगा जब आपका काम अच्छा है, है ना, आपका काम बढ़िया दिखता है, आप ब्रांड के बारे में समझते हो, प्रोजेक्ट डिलीवर करने के बारे में समझते हो, तो ही आपको ये ट्रिक काम करेगा, नहीं तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है। अगर आप एजेंसी से भी बेकार काम कर रहे हो तो फिर फ़ायदा नहीं है। तो इससे पहले आप सीखो, सीख के पिच करोगे तो ज़्यादा मज़ा आएगा, ठीक है। तो ये ट्रिक था जो मुझे शेयर करना था। और मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।